Mandsaur कोतवाली थाना क्षेत्र के बंडी जी के बाग स्थित जैन मंदिर में चार किलो चांदी सहित एक लाख रुपए की हुई चोरी, पहुँची पुलिस। Mandsaur कोतवाली थाना क्षेत्र के बंडी जी के बाग जैन मंदिर में चार किलो चांदी सहित एक लाख रुपए नगद की चोरी हुई। सुबह साढ़े पाँच बजे हैं और मंदिर के पदाधिकारी उठे तो पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर उनके पास फोन आया कि यहाँ पर मंदिर के ताले टूट चुके हैं। उसके बाद बड़ी संख्या में जैन समाज के मंदिर पर लोग पहुँचे और वहाँ पर देखा कि सभी जगह ताले टूटे हुए हैं और जैन मंदिर के अंदर जो मूर्तियाँ लगी हुई है, उन मूर्तियों के चांदी के मुकुट और अन्य चांदी के आइटम चोरी करके ले गए हैं और एक लाख रुपए दान पेटी से लेकर गए हैं। एक दान पेटी पैसे से भरी छोड़ गए हैं और पीछे जैन मंदिर से खिड़की तोड़कर चोरों ने प्रवेश किया और सीसीटीवी कैमरे में कपड़ा लगाकर चोरी की घटना को दो लोगों ने अंजाम दिया, जो कि सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई है। चोरी की सूचना के बाद मौके पर कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोनी, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक गौतम सिंह सोलंकी, सीएसपी सतनाम सिंह एवं अन्य अधिकारी बड़ी संख्या में पहुँचे। चोरी की घटना को ट्रेस करने के लिए पुलिस द्वारा एक टीम भी बनाई गई है एवं फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट डॉग स्क्वायड मौके पर पहुँचे हैं और उनके द्वारा जाँच शुरू की है। जैन समाज के पदाधिकारी दीपक कुमार भूता द्वारा मीडिया से चर्चा करते हुए शनिवार को बताया कि पीछे से खिड़की तोड़कर मंदिर के अंदर प्रवेश किया, जहाँ से चांदी के मुकुट चोरी करके ले गए हैं और दान पेटी काफी दिनों से नहीं खुली थी और लगभग एक लाख रुपए थे, वह भी लेकर गए हैं। दोनों चोर सीसीटीवी कैमरे में नजर आ रहे हैं। उनके द्वारा सीसीटीवी कैमरे पर कपड़ा लगाकर चोरी की घटना को अंजाम दिया और एक सीसीटीवी कैमरा तोड़ा गया है एवं शर्ट उतारकर मुँह पर बांधकर चोरी की घटना को अंजाम दिया है। Mandsaur जिले में लगातार पुलिस को चोरी कर कर चोर चुनौती दे रहे हैं और Mandsaur में लगातार चोरी की घटनाएँ बढ़ती ही जा रही है और बेखौफ होकर चोर चोरी की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं बिना पुलिस के डर के। अब देखना यही होगा कि पुलिस इन चोरों को कब तक पकड़ पाती है। Mandsaur कृषि उपज मंडी की बात करें तो कल भी यहाँ पर 10 से 12 गोदामों एवं दुकानों पर चोरी हुई थी, पर यहाँ पर हजारों रुपए की चोरी की घटना हुई थी। चोरों ने अब घरों के साथ मंदिरों को भी निशाना बनाना शुरू कर दिया है। मंदिर के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरों को भी पुलिस द्वारा खंगाला जा रहा है। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक गौतम सिंह सोलंकी द्वारा मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि जैन मंदिर में चोरी हुई है और मौके पर पहुँचे हैं, जाँच की जा रही है कितने रुपए की चोरी हुई है।
मैं सुबह साढ़े पाँच बजे घर पे उठा मंदिर से तो पौने छः बजे मंदिर के चौकीदार का फ़ोन आया मेरे पास में कि यहाँ पर मंदिर में ताले टूट गए, चोरी हो गई है। तो घर से मैं यहाँ पर आया, यहाँ सब देखा देखी करी और समाज के कुछ और भी लोग आ गए थे। तो मैं और मेरे महामंत्री जो यहाँ पर है, है निर्मल जी और मैं दीपक भूता, हम दोनों सुबह थाने पर गए और थाने पे वहाँ से दीवान जी को उठाया और जो साथ में वहाँ पर एक हेड साहब को लेकर के आए हैं, से शायद सेकंड इंस्पेक्टर हो या कोई भी साथ में लेकर के आए हैं और यहाँ पर सारी उन्होंने जाँच पड़ताल करी है। उसके बाद में यहाँ पर फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट भी आ गए, डॉग स्क्वाड भी आ गए और सारा एसपी साहब वगैरह, टीआई साहब वगैरह सब यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर सारा इन्वेस्टिगेशन चल रहा है अभी और हम ये चाहते हैं कि इस चोरी को जल्दी जल्दी पकड़ा जाए।
क्या क्या गया इसमें से लगभग क्या माना जा रहा है अभी?
वैसे तो करीब चार किलो के करीब चांदी की रकम गई है और गल्ला खोले को भी काफ़ी समय हो गया तो कम से कम एक लाख रुपए के करीब गल्ले के गए हुए हैं। ये चीज़ें अभी नज़र में आई है, चूँकि अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है तो उसके बाद में हम जब इन्वेस्टिगेशन हो जाएगा फिंगरप्रिंट्स वगैरह का सबका तो उसके बाद में हम वापस और चेक करेंगे और क्या क्या गया है।
क्या कैमरे लगे हुए हैं यहाँ पे?
कैमरे लगे हुए हैं, उसी में चेकिंग चल रहे हैं, क्लिप बना रहे हैं सब जने।
हम्म, क्या कुछ कैमरे में कुछ लोग आए क्या?
कैमरे में आए हैं बराबर, दो, दो जने आए हैं कैमरे में और वो अंदर चोरी कर रहे हैं। कैमरे पे उन्होंने कपड़े भी ढके, कुछ कैमरे भी तोड़ के ले गए हैं और उनने जो अपना बुशर्ट खोल करके अपने यहाँ पर ढक रखा था और चोरी करने के बाद में बुशर्ट वापस उन्होंने पहन लिया। कैमरों पे जो ढका और कैमरे निकाल लिए तो उन्होंने बुशर्ट वापस अपना खाली नंगे बदन थे वो बुशर्ट पहना उनने। एक लड़के के उसमें चश्मा भी लगा हुआ था और ये दो लड़के यहाँ पर नज़र आए हैं। कल
क्या किस तरह मंदिर के अंदर प्रवेश किया था?
ये मंदिर के अंदर ऐसा लगता है कि पीछे की तरफ से, क्योंकि मेन गेट बहुत मजबूत है, इधर से कोई जा नहीं सकता है। और पीछे की जो खिड़की थी बहुत पुरानी और बहुत मजबूत थी, उसमें लोहे की जालियाँ वगैरह सब लगी हुई है मजबूत, उनको सबको तोड़ करके उसमें से घुसे हैं और हो सकता है उधर से ही गए हों। अभी इसका इन्वेस्टिगेशन चल रहा है।
क्या नाम आपका?
मेरा नाम दीपक कुमार होता, उमर समाज अध्यक्ष Mandsaur.
ठीक है।
ये थाना कोतवाली के बंडी जी बाग में जैन मंदिर में चोरी की घटना घटित हुई है। रात्रि में चोरों द्वारा इसमें यहाँ पर चोरी की गई है, जिस पर से हमारी टीमों को इसमें सक्रिय किया गया है और कुछ संदेहियों की सूचना मिली है, जिस पर हम काम कर रहे हैं। क्या मामला लग रहा है?
क्या क्या सर गया यहाँ से अभी तक सर?
अभी इसका आकलन नहीं किया है क्या गया है, तो ये दान पेटियों को देखने के बाद ही इसमें बताया जा सकता है।
क्या सीसीटीवी में कुछ आया क्या सर?
इसमें कुछ फुटेज मिले हैं और जो हमारे जो संदेही हैं उन पर तलाश जारी है इसमें।
Thank you sir.